हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम, welcome to another video. आज जो मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ ये चार महीने से ज़्यादा का टाइम हो चुका है, ये पेंडिंग पड़ी हुई है। आज की वीडियो मुझे दिसंबर के महीने में बनानी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली चार महीने गुजर गए और आज चौबीस मार्च है, तो आज फाइनली मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। आज की वीडियो में स्पेशल ये है कि मैं एक प्रोडक्ट को Unbox और उसका रिव्यू लेके आया हूँ, और ये कोई ऐसी वैसी प्रोडक्ट नहीं है, ये ऐसी प्रोडक्ट है जिसको I think Pakistan में मैं पहला बंदा हूँ जो Unbox और रिव्यू करने जा रहा है। तो जी हाँ जनाब, वो प्रोडक्ट है Hollyland की ये वीडियो ट्रांसमीटर। Hollyland बेसिकली एक कंपनी है जो कैमरा से रिलेटेड प्रोडक्ट्स और गैजेट्स बनाती है, तो उसी में एक प्रोडक्ट आती है mars 400s। ये बेसिकली एक Wireless Video Transmitter है। इसके बारे में हम आगे चल के बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा सर Agha Rizwan Ali का, जो बेसिकली Hollyland के एम्बेसडर हैं पाकिस्तान में, और इसके अलावा वो फोटोग्राफी टीचर हैं, मेंटोर हैं, वो वर्कशॉप्स देते हैं, वो डिफरेंट सेमिनार्स करते हैं। तो thank you so much. और माजरत चाहता हूँ ये चार महीनों से वीडियो पेंडिंग पड़ी हुई है, लेकिन फाइनली आज ये वीडियो मैं लेके आया हूँ, तो thank you so much. अब बढ़ते हैं हम आगे फर्दर वीडियो की तरफ और इस बात करते हैं इस प्रोडक्ट की। बात करते हैं प्रोडक्ट की, तो Hollyland की ये mars 400s जो कि एक वीडियो ट्रांसमीटर है। वीडियो ट्रांसमीटर ये होता है, एक ट्रांसमीटर आप अपने कैमरे के ऊपर अटैच कर देते हैं और दूसरा जो रिसीवर होता है वो आप किसी भी आउटपुट डिस्प्ले के लिए, किसी भी एलईडी पे या किसी भी मॉनिटर पे या मोबाइल फ़ोन पे या एलसीडी पे, कहीं पे भी आप डिस्प्ले देने के लिए लगा सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। इसमें वायर्स का अमल दखल नहीं होता चूँकि ये वायरलेस है। अगर तो आप बिगिनर लेवल पे स्टार्ट कर रहे हैं फोटोग्राफी या वीडियोग्राफी या इस तरह के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो ये प्रोडक्ट आपके लिए नहीं है। इन फ्यूचर अगर आप प्रोडक्शन लेवल पे अपने अपने बिजनेस को लेके जाते हैं, जिसमें आपने सॉन्ग्स शूट करने हो, कमर्शियल्स बनानी हो, एड्स बनानी हो या शॉर्ट फिल्म्स बनानी हो, तो ये प्रोडक्ट आपके लिए है। अब जैसे मैं मैं एक प्रोडक्शन चलाता हूँ, मेरी प्रोडक्शन में इस तरह की डिवाइस, Hollyland डिवाइस जो है, वीडियो ट्रांसमीटर जो है, वो बहुत ही कारआमद साबित हो सकता है। बात कर लेते हैं डिवाइसेस की, तो ये है जी रिसीवर, ये है जी ट्रांसमीटर। इनकी तरफ आगे मज़ीद बढ़ने से पहले आप देखें Unboxing और आपको पता चलेगा कि इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या चीज़ें मौजूद हैं, क्या-क्या चीज़ें मौजूद नहीं हैं। और फर्दर इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि ये डिवाइस पाकिस्तान में आपको कहाँ से मिल सकती है और पाकिस्तान में इसकी क्या प्राइस है। तो Unboxing, तो इसको ओपन करते हैं और इसके ऊपर डिस्प्ले हुए हैं हमारी दो डिवाइसेस, जो मेन हमारी डिवाइसेस हैं वो। तो इसको ओपन करते हैं हम। जैसे ही हम बॉक्स ओपन करते हैं तो हमें साथ ही हमारी प्रोडक्ट्स देखने को मिलती है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जी, ये ये मिड में जो एक बॉक्स पड़ा हुआ है वो, इसके अंदर यकीनन वो वायर्स और वो चार्जर वगैरह वो सारी चीज़ें मौजूद हैं। तो जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आ, ये एक प्लग है, पावर प्लग है।
ये एक शू माउंट है जो आप डिवाइस के ऊपर अटैच करके कैमरे पे लगाएंगे, और ये भी एक, एक माउंट है। कुछ स्क्रूज़ हैं इसके अंदर मौजूद टाइटन करने के लिए। और उसके अलावा यहाँ पे हमें देखने को मिलता है पावर प्लग अडाप्टर जो कि एक डिवाइस के अंदर लगेगा। आउटपुट जो है इस चार्जर की वो है बारह वोल्ट। साथ ही हमें देखने को मिल जाते हैं कुछ यहाँ पे एंटीनाज। वैसे तो डिवाइसेस दो हैं लेकिन इसके अंदर मौजूद हैं पांच एंटीनाज। इन केस अगर आपका एक एंटीना जो है वो ख़राब हो जाता है, अभी आजा बाहर, ओके, ये पांच एंटीनाज हैं जो डिवाइसेस के ऊपर लगेंगे। चार बेसिकली लगते हैं, एक ही है जो इसमें एक्स्ट्रा दिया गया है ताकि इन केस अगर कोई एक ख़राब हो जाता है तो आप उसको यूज़ कर सकें। तो साथ ही हम देख लेते हैं हम अपनी, अपनी मेन डिवाइसेस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है जी Hollyland का ट्रांसमीटर, आ, इसको हम टी एक्स भी बोलते हैं। फ्रंट साइड पे देखेंगे तो सामने ब्रांडिंग हुई है, यहाँ पे दो एंटीनाज लगेंगे। ये सारा मेन्यू सिस्टम है। ट्रांसमीटर इस साइड पे देखें तो ऑन ऑफ का ऑप्शन है और साथ ही साथ यहाँ पे पावर सप्लाई का ऑप्शन दिया गया है। ये अडाप्टर बेसिकली इसके ऊपर लगेगा। और दूसरी साइड पे देखें तो इसमें टाइप सी की पोर्ट मौजूद है और साथ ही साथ एच डी एम आई की पोर्ट मौजूद है और साथ ही साथ एस डी आई इनपुट की पोर्ट मौजूद है। नीचे वाली साइड पे देखें तो यहाँ पे ये माउंट करने के लिए स्पेस दी गई है जिसमें आप अपना आ, इस तरह के जो है माउंट्स वो अटैच कर सकते हैं, या उसके अलावा अगर आप किसी स्टैंड के ऊपर इसको लगाना चाहें तो डायरेक्टली इस पर लगा सकते हैं। ये देखें जी, ये इस तरह से इसके ऊपर माउंट हो जाएगा। ये माउंट हो गया और ये then लगे लग जाएगा कैमरे में। अगर इसमें आपने पावर सप्लाई नहीं देनी तो इसमें बैटरी की सहूलत भी मौजूद है, इसमें आप बैटरी लगा सकते हैं। सोनी की जो आम रूटीन में बैटरीज आती हैं वो इसके ऊपर लगा सकते हैं आप। बैटरीज इसमें मौजूद नहीं है, इसमें ना तो टाइप सी केबल मौजूद है, ना इसमें H D M I cable मौजूद है, ना ही इसमें कोई बैटरी मौजूद है। तो ये सारी चीज़ें आपको एक्सटर्नली तौर पे लेनी पड़ती हैं। ये तो हो गया जी टी एक्स यानी कि ट्रांसमीटर। अब हम बात कर लेते हैं रिसीवर की। तो ये है जी रिसीवर। रिसीवर को हम कहते हैं आर एक्स, ठीक है। ये Hollyland की ब्रांडिंग है, सामने मेन्यू सिस्टम है, रिसीवर है यहाँ पे। और उसकी एक साइड पे देखा जाए तो दोबारा से वही ऑन ऑफ का ऑप्शन है, साथ ही आ, जो है वो करंट, डायरेक्ट करंट का ऑप्शन मौजूद है। नीचे वाली साइड पे वही माउंट है। साइड पे देखा जाए तो टाइप सी, एच डी एम आई और एस डी आई की पोर्ट मौजूद है। तो आप एक टाइम पे एक चार्जर ही यूज़ कर सकते हैं, दूसरा चार्जर इसमें मौजूद नहीं है। दूसरे के लिए आपको बैटरी लगानी पड़ेगी, या तो आप दोनों बैटरीज़ के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं या आप एक बैटरी लगा के दूसरा डायरेक्ट करंट के थ्रू यूज़ कर सकते हैं। अगर हम प्रोडक्ट की क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का मटेरियल है। ये कोई प्लास्टिक नहीं है, ये मेटल है और बहुत ही फ़ाइन किस्म का बना हुआ है। अभी हम देख लेते हैं कि किस तरह से हमने इसके ऊपर एंटीनाज अटैच करने हैं। तो ये ये दो छोटे छोटे कवर टाइप दिए जाते हैं ताकि इसके ऊपर आप लगा सकें और जो है इस इनके पॉइंट को आप प्रोटेक्ट कर सकें ताकि कोई पानी वगैरह ना लगे या इसकी डैमेज ना हो। तो ये एंटीनाज हैं, एंटीनाज को आप बड़े ही आराम से इसके ऊपर प्लग इन कर सकते हैं, अटैच कर सकते हैं।
इस तरह से आपने आराम से जो है वो आ, लगा देना है। ये है जी वो सोनी की बैटरी जो आपको बड़े ही आसानी से मिल जाएगी किसी भी कैमरा मार्केट से, किसी भी कैमरा शॉप से। N P F nine seven zero ये आलमोस्ट दो हज़ार रुपये की बैटरी है जो आपको एक्सटर्नली तौर पे लेनी पड़ेगी। इसको आप अपनी एल ई डीज़ में, लाइट्स में या इस तरह के ट्रांसमीटर्स जो होते हैं, रिसीवर्स जो होते हैं, उनमें भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ़िलहाल हम इस रिसीवर के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे आपने अटैच करके आ, ये बटन दिया गया, इसको प्रेस करेंगे तो बड़े ही आसानी तरीके से आपका जो है आ, आपकी जो बैटरी है वो इसके ऊपर अटैच हो जाएगी। तो अभी हम इसको ऑन करके देखते हैं। इसमें से आवाज़ आ रही है, सुने। ओके जी, तो ये इसका जो है वो डिस्प्ले आता है। इसके ऊपर अभी फ़िलहाल नो वीडियो नो चैनल आ रहा है। तो ये सारा जो है वो डिस्प्ले आप आ, मतलब अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो जी हाँ जनाब, Unboxing आप लोगों ने देख ली। अब मज़ीद डिटेल में बात करते हैं। ये जो ट्रांसमीटर होता है इसको हम लगाते हैं कैमरे के ऊपर, और रिसीवर जो होता है ये हम अटैच करते हैं किसी भी एक्सटर्नल डिवाइस के साथ ताकि हम आउटपुट डिस्प्ले ले सकें। और Hollyland क्लेम करता है कि 400 फीट्स तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मतलब आप हाई लेवल प्रोडक्शन अगर काम कर रहे हैं तो 400 फीट के फासले पे आप इसको, इस डिवाइस को यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, आपकी डिवाइस एक जगह पे पड़ी हुई, आपका कैमरा एक जगह पर स्टेबल लगा हुआ है, आप डिस्प्ले को 400 फीट के फासले तक जाके देख सकते हैं वायरलेसली। मज़ीद अगर हम डिटेल में बात करें तो इस बॉक्स के अंदर सिर्फ एक ही अडाप्टर, एक ही चार्जर या एक ही पावर सप्लाई आती है जो एक टाइम पे एक ही चीज़ को पावर दे सकती है। उसके अलावा आपको एक्सटर्नल तौर पे या तो बैटरीज लेनी पड़ेंगी, दो अगर आप बैटरीज ले लेंगे तो दोनों चीज़ें आप एट अ टाइम चला सकते हैं, वरना आपको आ, कई जगह पे वो आ, बिजली ढूंढना, इलेक्ट्रिसिटी ढूंढना वो बड़ा बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो सकता है। तो बेहतर यही है कि आप दो बैटरीज रखें और उसको एट अ टाइम यूज़ करें। अगर हम इसकी प्राइस टैग की बात करें तो इंटरनेशनल मार्केट में इसकी प्राइस ऑलमोस्ट 600 टू 650 यूएस डॉलर्स है। और अगर हम पाकिस्तान में बात करें तो पाकिस्तान में इसकी प्राइस ऑलमोस्ट 80,000 से लेके 90,000 रुपीज़ तक है। और अगर आप लाहौर, कराची, इस्लामाबाद जैसे बड़े शहरों में रहते हैं तो ईज़िली आपको किसी भी कैमरा मार्केट से ये डिवाइस मिल जाएगी। तो ये थी जी आज की एक क्विक Unboxing और Quick Review. नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह लेके आएंगे इसका कंप्लीट रिव्यू, किस तरह इसको यूज़ करते हैं, इसके मेन्यू सिस्टम में क्या-क्या चीज़ें हैं, तो सारी चीज़ें नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मिल जाएंगी। अभी तक के लिए इतना ही और उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज की। Thank you so much to Hollyland and Agha Ali for sending me this device, और मुझे मौका मिला इसको रिव्यू करने का। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। ना तो ये वीडियो पहली है ना ये वीडियो आखिरी है, आते रहेंगे और छाते रहेंगे। बाय।